It grade biology class के आज के video में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज के video में मैं जाति और उपजाति की धारणा को समझाऊंगा। इसके पहले के यदि आप लोगों ने दोनों लेक्चर नहीं देखे हैं तो उनके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं और आई बटन में भी डाल दिए हैं, आप लोग जाकर के वो दोनों लेक्चर देख सकते हैं। तो चलिए आज के टॉपिक को समझ लेते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो जाति वर्गीकरण की मूलभूत इकाई है अथवा कह लीजिए कि सबसे छोटी इकाई है, ये मैंने पिछले video में आपको बताया था। और जाति ऐसे जीवों का समूह है, ऐसे जीवों का ग्रुप है जिनकी संरचना एवं कार्यों में अत्यधिक समानता होती है। संरचना और कार्यों में अत्यधिक समानता होती है, ये बताया गया है। अच्छा, हम लोग जानते हैं कि जाति मतलब नस्ल या कह लीजिए कि बिरादरी, चाहे आप नस्ल कहो चाहे बिरादरी कहो। अतः जब वह एक ही बिरादरी के होते हैं या हैं तो उनकी संरचना लगभग एक जैसी ही होगी, मतलब उनके शरीर की जो बनावट है वो लगभग एक जैसे होगी और उनके कार्य भी लगभग समान होंगे या कह लीजिए कि एक जैसे ही होंगे। इसीलिए बोला गया है कि संरचना व कार्यों में अत्यधिक समानता होती है और जाति के सदस्य आपस में संकरण में सफल होते हैं। जो जाति के सदस्य होते हैं वो बोला गया कि आपस में संकरण करने में सफल होते हैं तथा इनका विकास एक ही पूर्वज से होता है। संकरण का मतलब होता है क्रॉस, क्रॉस आप कह सकते हो, या क्रॉस का मतलब आप निषेचन भी समझ सकते हैं यहाँ पर, यानी जाति के सदस्य आपस में निषेचन करने में सफल होते हैं या लैंगिक जनन करने में सफल होते हैं। समझने के लिए अगर हम कहें तो जैसे बाबा, पिता, लड़का, पोता, ये सब एक साथ एक के बाद एक पैदा होते गए, यानी एक के बाद एक की संतानें हैं। बाबा, पिता, लड़का, पोता, ये एक के बाद एक की संतानें हैं, तो इनका विकास एक ही पूर्वज से हुआ है, ये समझने के लिए मैंने बताया है। और एक जाति के सदस्य दूसरी जाति के सदस्यों से संकरण या क्रॉस करने में असमर्थ होते हैं। अगर एक जाति का सदस्य है तो वो दूसरी जाति के सदस्यों के साथ संकरण नहीं कर सकता है या असमर्थ होता है, या कह लीजिए कि क्रॉस नहीं कर सकता है, असमर्थ होता है। मतलब आपस में तो संकरण कर सकते हैं लेकिन दूसरी जाति में संकरण नहीं कर सकते हैं, ये भी बताया गया है। आपको बता दें कि किसी जाति के सदस्यों में कौन-कौन से गुण होते हैं, तो उनके बारे में हम लोग जान लेते हैं। पहला गुण है इनमें आकार की समानताएं होती हैं। जो आकार की यानी बाह्य आकार है वो समान होता है। फिर दूसरा है ये आपस में जनन करके संतान उत्पन्न करते हैं।
आपस में जनन कर सकते हैं। एक जाति है तो वो आपस में लैंगिक जनन कर सकते हैं, संकरण कर सकते हैं और संतान को उत्पन्न कर सकते हैं। यानी इनकी संता, संतति में भी संतान उत्पन्न करने की क्षमता होती है। जो उनकी संतानें होंगी वो भी संतान उत्पन्न कर सकते हैं। फिर अगला है, ये अन्य जाति के सदस्यों के साथ संकरण करने में असमर्थ होते हैं, लेकिन जो दूसरी जाति के होते हैं सदस्य उनके साथ संकरण नहीं कर सकते हैं, उनके साथ निषेचन नहीं कर सकते हैं या क्रॉस नहीं कर सकते हैं, उसमें असमर्थ होते हैं। तो ये इनके कुछ जो जाति के सदस्य होते हैं इनके कुछ गुण मैंने बताए। आपको बता दें कि वैज्ञानिक मेयर के अनुसार, मेयर ने क्या कहा था कि जाति आपस में संकरण करने वाले एक समान जीवों का समूह है। जो जाति है वो आपस में संकरण करने वाले एक समान जीवों का समूह है। एक एक पॉइंट को ध्यान से समझेंगे। ये किसने कहा था? मेयर ने कहा था। कहीं से भी प्रश्न बन सकता है, सभी पॉइंट को ध्यान से आपको पढ़ना है। और आपको बताते चलें कि विभिन्न जातियों की संकल्पनाएं क्या थीं, वेरियस species ऑफ कॉन्सेप्ट क्या हैं। तो जातियों की प्रकृति को समझने के लिए वैज्ञानिकों ने कई सारी अवधारणाएं प्रस्तुत की, कई सारी, जिसमें से कुछ प्रमुख अवधारणाएं आपको हम बताते हैं। पहली अवधारणा है आकारिकीय जाति अवधारणा, मार्फोलॉजिकल species कॉन्सेप्ट। तो यह अवधारणा लीनियस तथा दूसरे समकालीन वैज्ञानिकों ने व्यक्त की थी। लीनियस ने यानी कैरोलस लीनियस जो थे इन्होंने, और दूसरे समकालीन यानी उन्हीं के काल में जो और भी वैज्ञानिक हुए, उसी समय में जो और भी वैज्ञानिक हुए, उन्होंने आकारिकी जाति अवधारणा या मार्फोलॉजिकल species कॉन्सेप्ट प्रस्तुत किया था। और इस अवधारणा के अनुसार जीवों के एक समान समूह को जाति कहा जाता है। इस अवधारणा में लीनियस ने क्या बताया कि जीवों के एक समान समूह को जाति कहते हैं, जबकि मेयर ने भी लगभग में यही बताया था कि जाति आपस में संकरण करने वाले एक समान जीवों का समूह है, और इन्होंने भी यही बताया कि जीवों के एक समान समूह को जाति कहते हैं। फिर दूसरी अवधारणा है जैव वैज्ञानिक जाति अवधारणा, बायोलॉजिकल species कॉन्सेप्ट। यह अवधारणा मेयर तथा दूसरे वैज्ञानिकों के द्वारा व्यक्त की गई थी। मेयर और उनके साथ में जो अन्य दूसरे वैज्ञानिक थे उन्होंने कौन सी अवधारणा व्यक्त की? बायोलॉजिकल species कॉन्सेप्ट। और इस अवधारणा के अनुसार जाति आपस में जनन करने वाले जीवों का समूह होता है। इन्होंने क्या बताया कि जो जाति होती है वो आपस में जनन करने वाले जीवों का समूह है, जीवों का ग्रुप है, ऑर्गेनिज्म का ग्रुप है। फिर तीसरी अवधारणा है जीनिक जाति अवधारणा यानी जेनेटिक species कॉन्सेप्ट। तो यह अवधारणा आधुनिक वैज्ञानिकों के द्वारा जीवों के विकासवाद, पॉइंट को ध्यान देंगे, कौन सी अवधारणा? जेनेटिक species कॉन्सेप्ट जो है या जीनिक जाति अवधारणा जो है, यह अवधारणा जीवों के विकासवाद के बाद व्यक्त की गई थी, विकासवाद के बाद में। और इस अवधारणा के अनुसार जो जाति है ये इंटरब्रीडिंग करने वाले जीवों की या ऑर्गेनिज्म के ऐसे ग्रुप होते हैं जिसमें समान जीन पूल पाए जाते हैं, सेम जीन पूल पाए जाते हैं। तो इस प्रकार से तीन अवधारणाएं मैंने आपको बताई। अब इन अवधारणाओं के आधार पर कैसे लक्षणों वाले जीवों के समूह को जाति कहेंगे, तो कौन-कौन से लक्षण होंगे तो उनको जाति कहेंगे। तो पहला है इसके सदस्यों के बीच में अंतरा प्रजनन पाया जाता है, यानी ऐसे जीवों के समूह को जाति कहेंगे जिसमें अंतरा प्रजनन पाया जाता है, इंटरब्रीडिंग पाई जाती है। फिर दूसरा है इस समूह में एक समान जीन समूह पाया जाता है, एक समान जीन समूह यानी सेम जीन पूल पाया जाता है जिसमें स्वतंत्र रूप से जीन का अभ्युवन होता है, असॉर्टमेंट होता है। फिर दूसरा है, तीसरा है इस समूह में वातावरण के अनुसार अनुकूलन और प्राकृतिक चयन चलता रहता है। जो जाति समूह होता है उसमें वातावरण के अनुसार एडॉप्टेशन और नेचुरल सिलेक्शन होता रहता है। फिर अगला है इन जातियों या समूहों में जैव विकास द्वारा नई जातियों को उत्पन्न करने की क्षमता पाई जाती है। तो इन सब चीजों को देखते हुए इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि जाति आकारिकी रूप से समान लक्षणों वाले जीवों की वह समष्टि होती है, वह ग्रुप होता है जो अन्य जीवों के समूहों से आनुवांशिक रूप से भिन्न तथा जननीय रूप से पृथक होती है। फिर आइए जानते हैं उपजाति के बारे में, उपजाति या subspecies के बारे में। किसी जाति की भौगोलिक कारणों से अलग हुई स्थानीय समष्टियों के समूहों को उपजाति कहा जाता है। अर्थ यह हुआ कि कभी-कभी एक ही जाति के जीव जब अलग-अलग वातावरण में रहने लगते हैं, अलग-अलग वातावरण में रहते हैं, तो उनमें कुछ असमानताएं आ जाती हैं, कुछ वेरिएशंस आ जाते हैं, कुछ विभिन्नताएं आ जाती हैं। ऐसे समय में जातियों को उपजातियों में बांटा जाता है या कहिए कि उन्हें उपजातियां कहा जाता है। इन उपजातियों के अलग-अलग समूहों में आनुवांशिक अंतर होते हैं, मतलब जेनेटिक डिफरेंस होते हैं, लेकिन ये अंतर कैसे बहुत ही सूक्ष्म होते हैं, अति सूक्ष्म होते हैं। इसलिए कहा गया किंतु ये अंतर इतने सूक्ष्म होते हैं कि उनमें पारस्परिक जनन संभव है, और इतने सूक्ष्म है कि पारस्परिक जनन संभव है और उनसे जनन सक्षम संकर उत्पन्न होते हैं। इस प्रकार से अगर उपजाति का विकासी महत्व देखा जाए तो कैसे उपजाति बनी, कैसे इसका विकास हुआ, तो एक जाति के सदस्य थे, वे अलग-अलग वातावरण में रहने लगे, अलग-अलग भौगोलिक क्षेत्र में रहने लगे, तो धीरे-धीरे से उसमें अंतर आने लगा, जीन पूल में परिवर्तन होने लगा और धीरे-धीरे करके वे इतने अंतर आ गए कि उनमें प्रजनन संभव नहीं हो सकता था। एक ही जाति के हैं लेकिन अलग-अलग वातावरण में रह रहे हैं, इसलिए उसमें प्रजनन नहीं हो सकता है।
इसीलिए उसे क्या कहा गया कि उपजाति कहा गया। मतलब प्रत्येक समिष्टि एक उपजाति या भौगोलिक प्रजाति बना लेती है, इसीलिए उपजाति जाति के विकास में पहला पद होता है। उपजाति जो होती है वो जाति के विकास में पहला पद होता है। इस तरह से उपजाति का विकास हो जाता है। तो उपजाति और जाति की अवधारणा को आपने समझा। चलिए इस पर आधारित कुछ प्रश्नों को समझ लेते हैं। पहला प्रश्न है, जाति अमाप से निर्धारित नहीं होती, यह है नियम संख्या या किस नियम संख्या के अंतर्गत आता है? तो चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं और इसमें से ऑप्शन सही होगा सी वाला 260। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जाति शब्द दिया, जाति शब्द किसने दिया था? तो सभी लोग जानते हैं जॉन रे ने जाति शब्द को दिया था, species शब्द को दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्गीकरण की मूलभूत इकाई है, तो वर्गीकरण की मूलभूत इकाई जाति होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वंश समूह है समान तथा संबंधित। वंश समूह है समान तथा संबंधित किससे समान और संबंधित है? तो आंसर इसमें सही होगा पहला, जाति से समान एवं संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्गीकरण की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? देखिए इस तरह से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो वर्गीकरण की सबसे छोटी इकाई कौन सी होगी? सबसे छोटी इकाई जाति होती है। अगर सबसे बड़ी इकाई पूछा जाता तो सबसे बड़ी इकाई किंगडम होती है, किंगडम यानी जगत होती है।
आप सभी लोगों को जाति और उपजाति की अवधारणा अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। आज के अंक में इतना ही। अगले अंक की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।